ते जस्वी जादयब जी ने कहा था कि खेला हो बे तब इनके दल में ही खेला शुरू हो गया है लालेज की कोई प्रकास्टा होती नहीं है चुनाओ का समय है लोग आवा गमन में विश्वास करते हैं इसको 2024 के चुनाओ के बाद में चुनाओ करानवाना ही नहीं है आज पागर लोग सबकाट पिकट देगी तो मैं सोचूंगी अब इन्हें रेंदर मोदी जी परधान मंत्री है तो उतो राहुल जी से बड़ा हईय है हम लोग तो किसी को तोरे नहीं है ते जस्वी जादव जी ने कहा था कि खेला हो बे तब इनके दल में ही खेला शुरू हो गया है हम लोग इनको एक खेलावना देते जा रहे कि खेलते रहे हैं और ये कौन-कौन संकल पियातरा पर निकले हैं तो पहले लोगों को बताना चाहिए 1990-2005 का दोर था माता पिता का जो राज था वो बताना चाहिए कि कितना घोटाला हुआ जमीन लेके नोकरी दिया गया अने को अने घोटाला चारा घोटाला हुआ अपराधी कैसे अन्ने मार्ग में सरन लेते थे आज अन्य मार्ग में नितिश कुमार जी के राज में अपरादी अगर अपराद करता है तो वो पता से खोई लिया जाता है यह आने वाला चुनाओं में बिहार की जनता जवाब देदे। हमको अपने पार्टी से कोई नाराजगी नहीं है पार्टी के सिंबूल पर मैं विधायक बनी हूँ और हम अपने पार्टी के सिर्ष नेताओं से यही कह रही हूँ कि मुझे भी सांसक बनने का मन कर रहा है हमको भी नवादा से कॉंग्रेस टीकट दे भाजपाग अगर लोग लगादी से ज्याजा बड़ा ब्यक्तित्तु नोदी जी का है अभी नरेंदर मोदी जी परधान मंत्री है तो यहीं कह रही हूं कि हमारा जिला हमेशा बाहरी सांसत बना है इस बार हमारे जिला का डिमांड है कि लोकल उमीदवार हमरा अपना उमीदवार एंडिये से हो चा को पार्टी हमको टीकट देगी उसका में समर्थन करूंगी क्या आपको कॉंग्रेस फोर के बीजेप आने का कोई वजा नहीं है पार्टी हमको संतावना दे रही है कि लोग सभाक आपको उमिद्वार बनाया जाए पता नहीं आप किस कारण से जा रहा है हम नहीं जानते हैं और नहीं जाना चाहिए इस तरह से और जिस पार्टी का दामान अपनी थामा है फिर आप नहीं वापस आईएगा ये भी मेमक कर रहा हूं करें कि लालेज की कोई प्रकास्टा होती नहीं है चुनाओ का समय है लोग आवा गमन में विश्वास करते हैं वैचारिक पटल मजबूत नहीं होता है पैसा को देख करके दिमाग खराब हो जाता है तो यहीं उसका उसकी मिसाल है यह सब यह मिसाल है अगला नमबर तो भाती पास होगा ना कहा है किसका है क्योंकि यह चीज़ें तो विश्वास पर चलती है और विश्वास घाती लोग इस तरह से घात लगा करके तमाम रिसोर्सेज का टिकट का इस्तमाल करती हैं पर प्रतिष्ठा पाने के बाद अगर जाते हैं तो जाहिर सी बात है कि इसको क्या कहा जाएगा गंदी राजनी तो गंदी भरस्त लोकतांतिक विवस्था को कमजूर करने वाली और भाजपा इस तमाम खेल में शामिल रह सकती है उसको कोई मतलब नहीं है कि देश में लोकतांतिक विस्था बरी रहे हैं तो वह जिस लिहास से आगे बढ़ रही है तो वह तो खत्रा मंदा रहा है हमारे एक जो पूरी डिमोकरटिक प्रॉसेस है इस देश में पक्च है विपक्च है आवाज है जनता की आवाज है सब को सुला देना चाहती है वो इसका खम्याजा देश की जनता को ही भुगतना पड़ रहा है ना कल को कोई विपक्च कोई आवाज नहीं रहेगी